Yogesh Technical को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें यूज़फुल वीडियो देखने के लिए।
नमस्कार दोस्तों, Yogesh Technical में आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम एक विंडो एयर कंडीशनर में साबुन की झाग के द्वारा लीकेज चेक करेंगे और आज मैं आपको इस वीडियो में साबुन की झाग द्वारा आप कैसे आसानी से माइनर से माइनर लीकेज को भी चेक कर सकते हैं, लेकिन आपको कुछ सावधानियां और कुछ गुड टिप्स मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से आज दूंगा। क्योंकि दोस्तों साबुन की झाग द्वारा लीकेज चेक करना ही एक सर्वोत्तम और अच्छा उपाय है जिस पर हम कोई पैसा भी खर्च नहीं करते, लेकिन उसके लिए आपको कुछ नियम फॉलो करने पड़ेंगे जो आपके लिए और आपके सिस्टम के लिए लाभदायक होंगे। अगर हम इसमें कुछ भी गलतियां करेंगे तो उसका नुकसान हम सिस्टम को ख़राब करके या अपने आप को चोट पहुंचाकर इस अंजाम तक पहुंच जाएंगे। इसलिए साबुन की झाग द्वारा भी आप लीकेज चेक कर पाएंगे, वो भी आसानी से, लेकिन इसके लिए आपको दिशा निर्देशों का पालन करना होगा, क्योंकि रेफ्रिजरेशन एक ऐसी लाइन है, अगर आप इसमें नियमों के विपरीत चलेंगे तो आप श्योर जानिए कि इससे आप कोई ना कोई नुकसान अवश्य उठाएंगे। तो वीडियो में बने रहिएगा। तो दोस्तों जब हम एयर कंडीशनर को चलाकर देखते हैं तो उसके एम्पेयर से ही हमें पता चल जाता है कि सिस्टम में लीकेज माइनर है या फिर बड़ी है। तो वहीं से शुरुआत हो जाती है लीकेज को ढूंढने की। लेकिन इससे पहले आपको कुछ बातों का ध्यान रखना पड़ेगा। आपको देखना होगा कि एयर कंडीशनर कितना पुराना है, उसकी बाहरी अवस्था कैसी है, पाइपें जर्जर तो नहीं हो गई, क्योंकि दोस्तों पाइपें में जब रेफ्रिजरेंट चलता है तो वो अंदर से उन पाइपों को पतला करता जाता है, क्योंकि रेफ्रिजरेंट भी घर्षण करता है और अन्य पार्टिकल्स भी उन पाइपों की सतह को पतला कर देते हैं। और ख़ासकर जो पाइपों के बैंड होते हैं यू टाइप, वहाँ से बैंड होते हुए भी पाइप पतला पड़ जाता है, इसलिए वहाँ से लीकेज होने की संभावनाएं ज़्यादा होती हैं। इसलिए आप सबसे पहले बाहरी जोड़ों को चेक करें जो आपको ओपन दिखाई दे रहे हैं। अगर वहाँ पर माइनर लीकेज है या फिर बड़ी लीकेज है तो वो आपको थोड़े से प्रेशर पे ही पता चल जाएगी। इसलिए आप कभी भी ज़्यादा प्रेशर ना दें शुरू में, आप 80 या 90 नाइट्रोजन का प्रेशर दे सकते हैं, उससे हमारा टाइम भी बचेगा और हमारी नाइट्रोजन भी ज़्यादा वेस्ट नहीं होगी। इसलिए आपको शुरू में इतना ही प्रेशर देना चाहिए और आपको ड्राई नाइट्रोजन का ही प्रेशर देना चाहिए। अन्य किसी भी गैस के या कंप्रेशर के द्वारा प्रेशर को एयर कंडीशनर में नहीं भरना चाहिए, ये नुकसानदायक हो सकता है। और दोस्तों हमें शुरू में पूरे सिस्टम में ही प्रेशर को देना चाहिए, क्योंकि लो साइड और हाई साइड की जो कैपेसिटी होती है वो उनमें अंतर होता है। और हमें इस बात का भी पता होना चाहिए कि हम किस रेफ्रिजरेंट के सिस्टम को देख रहे हैं, इसलिए हमें उस रेफ्रिजरेंट का डिस्चार्ज प्रेशर पता होना चाहिए, यानी कि उस रेफ्रिजरेंट के डिस्चार्ज प्रेशर से हम प्रेशर देने की मैक्सिस मैक्सिमम सीमा को प्राप्त यानी जान सकते हैं। जैसे कि अब हम 22 नंबर के रेफ्रिजरेंट पर काम कर रहे हैं तो हमारा जो 22 नंबर का डिस्चार्ज प्रेशर है वो 250 से 280 के बीच में है, इसलिए हमें इससे ज़्यादा प्रेशर नहीं देना चाहिए, यह आपको ध्यान में रखना है। और आप माइनर लीकेज को जब भी ढूंढे तो झाग को ज़्यादा मोटी ना करें, बारीक और पतली झाग के द्वारा ही माइनर लीकेज को आप ढूंढ पाएंगे, ये भी आपको ध्यान में रखना है। जैसा मैंने आपको बताया कि जैसे हमारा 22 नंबर का डिस्चार्ज प्रेशर मैक्सिमम 250 से 280 है तो हमें शुरुआत 80 या 90 पीएसआईजी से करनी चाहिए और अगर लीकेज नहीं मिल पा रही तो हमें प्रेशर को बढ़ाना चाहिए। और अगर इसके बाद भी आपको लीकेज नहीं मिल रही तो हमें उसे 24 आवर्स यानी 24 घंटे के लिए होल्ड पर भी रखना पड़ सकता है। वो भी मैं आपको आगे बताऊँगा कि उसका क्या मापदंड है। और दोस्तों हमेशा ड्राई नाइट्रोजन के प्रेशर के द्वारा ही लीकेज चेक करने की कोशिश करें और डबल स्टेज रेगुलेटर के साथ करें। और आप यह बात जान लीजिए, इस बात को गांठ बांध लीजिए कि कभी भी ऑक्सीजन का प्रेशर गलती से भी सिस्टम में ना दें, नहीं तो इसका जो खामियाजा है वो कई बार एक टेक्नीशियंस को अपनी सबसे बड़ी कीमत उसकी चुकानी पड़ सकती है। इसलिए कभी भी आप यह ना सोचें कि मेरे पास नाइट्रोजन या कोई अन्य विकल्प उपलब्ध नहीं है तो मैं इसमें ऑक्सीजन का प्रेशर डाल दूं, क्योंकि ऑक्सीजन का जो प्रेशर है वो जो हमारा तेल होता है कंप्रेसर का, उसके साथ रासायनिक प्रतिक्रिया करता है और उससे उसका प्रेशर लिमिट बढ़ जाता है और उससे एक बहुत ज़बरदस्त विस्फोट होने की संभावनाएं बनी रहती हैं। तो आप देख सकते हैं मैंने अभी प्रेशर 250 के आसपास ही दिया है, क्योंकि जो मैक्सिमम मैं आपको सीमा बता रहा था कि हमारा डिस्चार्ज प्रेशर 250 से 280 के बीच में है, तो हमें उसी सुरक्षित सीमा के अंदर ही इसमें ड्राई नाइट्रोजन का प्रेशर देना चाहिए, ये आपको जान लेना चाहिए। तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं। अगर आपको लीकेज मिल जाती है तो आप वहीं पर रुकिए मत, उसके बाद जितने भी स्पेस हैं ओपन में, जितने भी you band हैं, जो भी आपको सरफेस नज़र आ रहा है लीकेज की संभावनाओं से युक्त हो, वहां पर आप झाग लगाकर उस स्थान की लीकेज चेक अवश्य करें। तो दोस्तों अब हम आगे बढ़ते हैं, लीकेज को हमने ढूंढ लिया है। अब हम जिस पॉइंट पर बढ़ेंगे वो है ब्रेजिंग का, यानी कि लीकेज को ढूंढने के बाद आप सीधा ब्रेजिंग के पॉइंट पर आते हो। लेकिन दोस्तों ये है जो आ, हमारा कदम है, यहाँ पर जाने से पहले आपको बहुत शांति से, बिल्कुल इत्मीनान से पहले नाइट्रोजन के प्रेशर को बाहर निकालना होगा। अच्छा वेंटिलेटेड एरिया होना चाहिए, कोई भी थोड़ा सा भी नाइट्रोजन का प्रेशर सिस्टम में नहीं होना चाहिए, क्योंकि दोस्तों जब हम नया-नया काम सीखते हैं या फिर हम जब नए स्ट्रगल होते हैं तो काफ़ी उत्सुकता होती है, काफ़ी एक्साइटमेंट होती है कि हमने लीकेज को ढूंढ लिया है और मैं इसे जल्दी से रिपेयर करने के बाद इसमें गैस चार्जिंग करूंगा। तो दोस्तों इस अवस्था में हम यह भूल जाते हैं कि हमारे सिस्टम में नाइट्रोजन का प्रेशर भरा हुआ है, क्योंकि आजकल हम ज़्यादातर बॉल वॉल का यानी कि हमारा पिन वॉल का इस्तेमाल करते हैं और हम कई बार वो पिन निकालना भूल जाते हैं और जो हमारे लिए ख़तरनाक साबित हो सकता है। इसलिए दोस्तों मेरी आपसे गुजारिश है कि आप रेफ्रिजरेशन के कार्य में एक्साइटमेंट का ज़्यादा एंजॉय करना ना लें, क्योंकि दोस्तों ये एंजॉय हमें काफ़ी महँगा पड़ सकता है। इसलिए आपको इसे संजीदगी से करना है, यानी कि आपको इसे बड़े इत्मीनान से और सोच समझ के हर एक चीज़ को क्रॉस वेरीफाई चेक करना है, यानी कि उसको बार बार देख कर करना है कि हाँ यह काम मैंने कर लिया है क्या ब्रेजिंग से पहले। इसके लिए आपको एक उचित ब्रेजिंग किट का इस्तेमाल करना होगा, क्योंकि यहाँ पर जो स्पेस है वो काफ़ी तंग है और यहाँ पर आप पॉइंट टू पॉइंट ही ब्रेजिंग कर पाएँगे, क्योंकि दोस्तों ये जो स्पेस होता है काफ़ी नाजुक होता है। यहाँ पर जो you band होता है वो काफ़ी पतला होता है। हम लगभग तो you band को ही बदल देते हैं, लेकिन जो ये एयर कंडीशनर आप देख रहे हैं इसमें you band नहीं है, सिर्फ पाइप को ही टर्न करके जो उधर वाली साइड है वहाँ पर you band है। तो इसलिए आपको बिल्कुल सधी हुई फ्लेम से ही यहाँ ब्रेजिंग करना है। अगर आपको थोड़ा सा भी टाइम ज़्यादा हो गया या गलती से पाइप में सुराख हो जाएगा और जिसे आप फिर कवर नहीं कर पाएंगे, इसलिए इस प्रोसेस को बहुत ही सावधानी से और धीरज से निभाएं, क्योंकि इस पर आपकी जल्दबाजी सिस्टम को और आपको भी नुकसान पहुंचा सकती है। तो दोस्तों हमने उस पॉइंट को ब्रेज कर दिया है। अब हम दोबारा से नाइट्रोजन का प्रेशर डालेंगे। आपको उतना ही प्रेशर डालना है 80 या 90 पी एस I जी, क्योंकि हम लीकेज को ढूंढ चुके हैं, हम सिर्फ उसे दोबारा से क्रॉस चेक कर रहे हैं। और यह कदम आपको अवश्य उठाना चाहिए, आपको क्रॉस चेक अवश्य करना चाहिए। आप कंफर्म ना हो, आप अति विश्वासी ना हो कि हाँ मेरा ब्रेजिंग बिल्कुल एक्यूरेट हुआ है और मेरे को प्रेशर डालने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि दोस्तों यही जो प्रैक्टिस है ये हमारे को आर्थिक नुकसान भी पहुंचाती है और हमारे ओजोन परत को भी काफ़ी नुकसान पहुंचाती है। जैसा कि आप देख रहे हैं कि हमने ब्रेजिंग करने के बाद लीकेज को चेक किया तो आपको लीकेज नज़र आ रही है। आपको माइनर लीकेज चेक करने के लिए बारीक झाग का इस्तेमाल करना चाहिए, बिल्कुल हल्की झाग, सिर्फ आपको पानी पानी ही वहाँ पर लगाना चाहिए ताकि आपको वो लीकेज आसानी से दिख जाए, क्योंकि मोटी ज़्यादा झाग में आप वो लीकेज नहीं ढूंढ पाएंगे। तो दोस्तों मेरी रिक्वेस्ट है कि आप क्रॉस चेक अवश्य करें। आप ब्रेजिंग करने के बाद, लीकेज को ब्रेज करने के बाद दोबारा से प्रेशर डालें। इसमें आपको मैक्सिमम पाँच या दस मिनट लगेंगी, लेकिन आप ऐसा अवश्य करें, आप और कॉन्फिडेंट ना हो और इस प्रोसेस को दोबारा से दोहराएं। अगर आपको लीकेज नहीं मिल पा रही कोई अन्य लीकेज भी, तो आप उस सरफेस को किसी तेज़ाब से साफ़ कर सकते हैं, हल्की कैपेसिटी के, या फिर लोहे की ब्रश वाले तार से आप उसे साफ़ कर सकते हैं। तो अब हम आगे बढ़ते हैं। आपको जब सिस्टम में प्रेशर डाल रहे हो तो उचित चार्जिंग लाइन का प्रयोग करें और सिस्टम को ज़्यादा हिलाएं में डुलाएं नहीं, क्योंकि दोस्तों इससे नुकसान होने की संभावनाएं बढ़ जाती हैं, क्योंकि सिस्टम प्रेशराइज्ड होता है और नाइट्रोजन का प्रेशर काफ़ी हैवी यानी कि काफ़ी फास्ट होता है, इसलिए आपको यह ध्यान रखना है। और दोस्तों अब मैं आपको बता देता हूँ कि माइनर लीकेज को ढूँढने के लिए आपको पतली झाग का इस्तेमाल करना, जैसा अभी आप चित्र में देख रहे हैं, पतली झाग से ही आप वो लीकेज चेक कर पाएंगे, क्योंकि मोटी झाग में आपको वो नहीं दिखाई देगी। और ब्रेजिंग करने से पहले उचित स्पेस बनाएं ताकि ब्रेजिंग आपकी एक्यूरेट टाइम पर हो सके, क्योंकि अगर आप ज़्यादा टाइम लगाएंगे यहाँ पर तंग जगह पर तो आगे आगे पाइपों में सुराख होते जाएंगे, जिससे कि आपको काफ़ी परेशानी होगी। तो दोस्तों अब मैं बात करता हूँ, मान लीजिए अगर आपको लीकेज नहीं मिल पा रही है तो आपको सिस्टम में प्रेशर लगभग 24 घंटे के लिए होल्ड पर रखना होगा और उस वक्त का बाहरी तापमान यानी कि एम्बिएंट टेम्परेचर आपको नोट करना होगा जब आप सिस्टम में प्रेशर डालकर उस पर होल्ड कर रखेंगे। क्योंकि जब आप 24 घंटे के बाद प्रेशर चेक करेंगे और अगर बाहर के तापमान में 5 डिग्री का अंतर आ गया होगा तो जो सिस्टम का प्रेशर हमने डाला था वो भी 0.7 बार तक बढ़ सकता है, इसलिए आपको यह ध्यान में रखना है। और मैं जैसा आपको बता रहा हूँ कि आपको माइनर लीकेज ढूंढने के लिए पतली झाग का इस्तेमाल करना होगा। अभी आप देख सकते हैं चित्र में बिल्कुल हल्की सी झाग के द्वारा हम माइनर लीकेज को ढूंढ पाएंगे। और दोस्तों ब्रेजिंग करने से पहले उचित स्पेस आपको बनाना है ताकि ब्रेजिंग करते हुए ज़्यादा टाइम आप उस पाइप पर ना लगाएं। और आपको जो फ्लेम की लो है वो भी, आपको जो ब्रेजिंग टॉर्च की जो फ्लेम है जो लो है वो भी आपको बिल्कुल एक्यूरेट तापमान पर करनी है, ज़्यादा गर्म नहीं करना और ज़्यादा ठंडा भी नहीं रहना चाहिए ताकि आपका ब्रेजिंग कच्चा ना लगे। तो दोस्तों कोशिश यही थी कि मैं आपको इस विषय पर कुछ जानकारियाँ दे पाऊँ जो आपके काम को और निपुण कर सकें। दोस्तों वीडियो को लाइक और शेयर अवश्य कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और आप मेरे को फेसबुक ट्विटर पर भी आप उपलब्ध पा सकते हैं। और दोस्तों मैंने कई वीडियो इस विषय पर बनाए हुए हैं, मैं उनके लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप जाकर वहां पर देख सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।